तो कह रहे हैं 0.6 ampere current flow through a register अब current कितना फ्लो हो रहा है तो यहां पर हो रहा है 0.6 ampere voltage of two point of register is 12 volt अच्छा two point के बीच में voltage तो वो जो दो point है जहां पर current इतना flow हो रहा था voltage आपको 12 volt दिया हुआ है तो we have to find resistance तो हमें ohm slow से पता है V is equal to IR होता है तो R is equal to क्या हो जाएगा V upon I V हमको 12 दिया हुआ है आई हमें 0.6 दिया हुआ है तो यह 120 upon में 6 हो जाएगा 6 1 जा 6 2 जा 12 20 तो इस तरीके से 20 ohm हमारा क्या आ जाएगा resistance आ जाएगा कितना simple चीज है पिसलाओ सिर्ड़ेश थर्ड़ा है